नमस्कार, आप देख रहे हैं सुप्रभात। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ सुबह के बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। लोकसभा के छठे चरण के लिए परसों वोटिंग होनी है और आज शाम पांच बजे प्रचार का शोर थम जाएगा। देश भर की अंठावन सीटों पर छठे चरण के तहत चुनाव होना है। Bihar की आठ सीट पर वोट डाले जाएंगे, जिसमें वाल्मीकि नगर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में चुनाव होना है। वहीं शिवहर, वैशाली, सिवान, महाराजगंज, गोपालगंज में चुनाव होंगे। झारखंड की बात करें तो चार सीटों पर छठे चरण के तहत मतदान किए जाएंगे, जिसमें गिरिडीह, धनबाद, रांची और जमशेदपुर शामिल है। तो Bihar की आठ और झारखंड की चार सीट पर छठे चरण के तहत वोट डाले जाएंगे। झारखंड की गिरिडीह, धनबाद, रांची और जमशेदपुर में वोटिंग होनी है, जिसे लेकर आज शाम पांच बजे चुनाव का शोर थम जाएगा। तो लोकसभा के छठे चरण के लिए परसों वोटिंग होनी है और उससे पहले आज शाम पांच बजे प्रचार का शोर थम जाएगा और इसके बाद देश भर की अंठावन सीटों पर छठे चरण के तहत मतदान होने हैं। Bihar की आठ सीटों पर वोट डाले जाएंगे और इन सीटों की बात करें तो वाल्मीकि नगर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में चुनाव होना है। इसके साथ ही शिवहर, वैशाली, सिवान, महाराजगंज, गोपालगंज में वोट डाले जाएंगे। वहीं झारखंड की चार सीटों पर वोटिंग होनी है। गिरिडीह, धनबाद, रांची और जमशेदपुर में मतदान किए जाएंगे। और इससे पहले आज शाम पांच बजे प्रचार का शोर थम जाएगा। छठे चरण के तहत अब देश भर की अंठावन सीटों पर वोटिंग होनी है, जिसे लेकर आज शाम प्रचार का सिलसिला थम जाएगा। Bihar की आठ और झारखंड की चार सीट पर छठे चरण के तहत वोट डाले जाएंगे। झारखंड की गिरिडीह, धनबाद, रांची और जमशेदपुर में चुनाव होना है। वहीं Bihar की वाल्मीकि नगर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में चुनाव होना है। इसके साथ ही शिवहर, वैशाली, सिवान, महाराजगंज और गोपालगंज में मतदान संपन्न करवाए जाएंगे। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी लिए सहयोगी गौतम न्यूज रूम से हमारे साथ जुड़ गए हैं। गौतम, आज शाम पांच बजे प्रचार का सिलसिला थम जाएगा और इसके बाद छठे चरण के तहत देश भर की अंठावन सीटों पर वोटिंग होनी है। क्या पूरी अपडेट इस खबर पर?
और देखिए, Bihar में आठ सीटों पर जो है मतदान हो रहा है, छठे चरण का मतदान है और आठ सीटों पर मतदान में चार सीटों पर जो है बीजेपी है, तीन सीटों पर जदयू और एक सीट पर जो कहा जा सकता है कि एलजेपी है। तो यानी जो आठ चरणों का मतदान होना है उसमें जो जिस तरह से बीजेपी या एनडीए के तमाम जो घटक दल हैं उन लोगों ने जो ताकत झोंकी है वो दिख रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का लगातार चुनावी सभा और उसके पहले पटना में रोड सभा और रोड शो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार या लोजपा के चिराग पासवान, ये तमाम लोग जो है पूरी तरह से जो है चुनावी मैदान में सभाओं को संबोधित करते हुए दमखम दिखा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव, हालाँकि उनके सेहत को अभी सही नहीं कहा जा सकता है, डॉक्टरी सलाह जिस तरह से सामने आई है, मगर उन तमाम जगहों पर तेजस्वी प्रसाद यादव और तमाम जो घटक दल के जो नेता हैं वो लोग जो है चुनावी सभा को संबोधित कर रहे हैं। देखिए अब जो है छठे चरण का मतदान बचा हुआ आठ सीटों पर जो मतदान होना है उसको लेकर आज शाम के पांच बजे के बाद जो है चुनाव प्रचार पर रोक लग जाएगी और जो कहा जा सकता है कि जो आचार संहिता के तहत जो काम है वो तमाम चीज़ों पर रोक लगी और बंद हो जाएगी। देखिए ये इन आठ सीटों पर जो चुनाव हो रहे हैं उसमें जो कहा जा सकता है कि एक बड़ी टक्कर है, क्योंकि संजय जायसवाल भी इस चुनावी मैदान में है। वैशाली से अगर बात कर ली जाए तो बीना दे, देवी जो लोजपा से जो थी वो वहाँ सर वैशाली से हैं। तो एक कड़ी टक्कर जो है ऐसे उम्मीदवार पर भी है जो जिन पर नज़र लोगों की बनी हुई है और एक ऐसे दावेदार उनके सामने खड़े हैं जो उन्हें टक्कर दे रहे हैं। तो एक उम्मीद है लोगों को जिस तरह से इस चुनाव को लेकर आठ चरणों का जो मतदान होने जा रहा है उसमें जो कहा जाता है कि मतदाताओं को लेकर भी जो है कि निर्वाचन आयोग की तरफ से लगातार ये कोशिश की जा रही है कि मतदान का प्रतिशत बढ़े, क्योंकि इससे पहले जो भी मतदान गुजर चुके हैं पांच चरणों के उसमें मतदान प्रतिशत भी कम रहा है और इन तमाम चीजों से जो है चिंतित हर राजनीतिक दल है कि वोट प्रतिशत आखिर किसका घट रहा है।
जी।
चुनाव आयोग की भी चिंता है कि वोट प्रतिशत अगर कम होगा तो जो एक मजबूत लोकतंत्र को जो कहा जाता है कि बनाने के लिए लोगों की भूमिका होनी चाहिए वो कहीं ना कहीं कमजोर हो रही। तो उन तमाम चिंताओं के साथ जो है ये चीजें भी ध्यान रखी गई हैं कि इस बार मतदान प्रतिशत वो बढ़े और पार्टियों की तरफ से तो चुनावी प्रचार जो है वो दमखम करके लगाया ही जा रहा। लगातार जो है प्रधानमंत्री से लेकर केंद्रीय गृह मंत्री, ये तमाम लोगों का चुनावी कार्यक्रम है और तमाम लोग जो है Bihar पहुंचकर बड़े स्तर पर चुनावी।
बिल्कुल गौतम, इसके साथ ही Bihar की अगर आठ सीट को हम देखें तो कई ऐसे बड़े चेहरे हैं इन आठ सीटों पर जिनकी साख दांव पर है और चुनौती सबसे बड़ी ये है कि ज्यादा से सीट, ज्यादा सीटें कैसे जीती जाए, इसे लेकर पिछले दिनों चुनाव प्रचार किया गया और ये चुनौती रहेगी, चाहे वो आईएनडीआई अलायंस हो या फिर एनडीए हो।
और देखिए वैशाली से अगर बात करें तो वैशाली में जिस तरह से बीना देवी को लोजपा ने टिकट दिया, चिराग पासवान की तरफ से उन्हें टिकट दिया गया। हालाँकि देखिए चिराग पासवान से वो अलग हो चुकी थी, मगर उनके खिलाफ अगर मुन्ना शुक्ला की बात करें तो एक मजबूत दावेदार के रूप में उस क्षेत्र से अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। लोगों के बीच क्या कुछ वोट को लेकर जो सोच होगी वो तो वहाँ पर मतदान के बाद रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा, मगर जो टक्कर है, टक्कर जो है एक कड़ी टक्कर है।
जी।
वहीं संजय जायसवाल बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, वर्तमान सांसद भी है, तो उनकी भी जो एक इस बार के चुनाव में जो है उनको मतदान मिलना है, तो उनके लिए भी जो है चुनावी दौरा और कैंपेन जो है प्रधानमंत्री तक का जो है वो हो चुका है। तो अपने स्तर से तमाम जो ऐसे नेता जो शीर्ष स्तर के नेता है Bihar के, उन तमाम लोगों के लिए जो है प्रधानमंत्री हो या केंद्रीय गृह मंत्री या बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनाथ सिंह जो है रक्षा मंत्री, ये तमाम लोगों का दौरा हो रहा है और चुनावी सभाओं के माध्यम से लोगों से अपील की जा रही है कि अगर एनडीए के वो साथ आते हैं तो उन्हें रोजगार के साथ जो है विकास का स्वाद जो चखने का भी इस समय मौका मिला है वो और आगे बढ़ेगा। वहीं अगर बात करें तो महागठबंधन की तरफ से तेजस्वी प्रसाद ने साफ कर दिया है कि हमारा मुद्दा रोजगार है, नौकरी है और नौकरी हम जो अभी Bihar में सत्रह महीने का दे चुके हैं उसे और बढ़ाकर एक करोड़ करेंगे। तो यानी एक तरफ नौकरी तो दूसरी तरफ विकास, यानी अब जनता को तय करना है कि वो आखिर किसके साथ जाए। चुनावी समय जो है और लगभग जो है वो कहा जा सकता है कि आधा से ऊपर हो चुका है क्योंकि पांच चरणों का मतदान हो चुका है और अब एक, एक चरण जो ये आज प्रचार खत्म हो जाएगा, उसके बाद सातवें चरण का मतदान जो आठ सीटों पर होना है वो बचेगा। तो यानी बहुत ही अब कम समय बचा है, चार जून को परिणाम आएंगे और तमाम देश की जनता का मैंडेट पता चलेगा कि आखिर जनता ने एनडीए का साथ चुना है या फिर से जो है इंडिया अलायंस को मौका देकर जो है उसे सत्ता देने की तैयारी कर रखी है।
जी।
तो ये फैसला चार जून को होगा, मगर जो मतदान को लेकर जो लोगों ने मन बनाया है, क्षेत्र के लोगों ने अपनी समस्याओं को भी देखा है और जो चुनावी जो ने, सभाएं में जो नेताओं का जो भाषण हुआ है उन तमाम चीज़ों को सुना भी है। तो जनता अब जागरूक हो चुकी है और इन चीज़ों को समझ रही है कि विकास जो हमें देगी उन चीज़ों के साथ जो है हमें जाने में जो है आने वाले समय में जो कहा जाता है कि जो उनका समय बीतेगा वो अच्छा होगा, क्योंकि भविष्य जो है विकास से ही बन सकता है और जो वादे पूरे करते हैं उन वादों पर उन, उनको भी अब जो है समझ आने लगी है, क्योंकि देखिए एनडीए की भी सरकार दस साल से जो है काम कर रही है और इससे पहले यूपीए की सरकार का जो एक समय बीता है उन तमाम चीज़ों को देश की जनता ने देखा और नए वोटर जो नए वोटर हैं उनको भी ये जानकारी मिल।
जी। बिल्कुल गौतम, और यही वजह है कि इस बार लोग खुलकर अब कैमरे के सामने इस बात को स्वीकार भी कर रहे हैं कि मुद्दा विकास का है और मुद्दा रोजगार का है, और इसी के तहत इस बार वोटिंग भी की जा रही है। बहुत शुक्रिया गौतम आपका तमाम जानकारी के लिए।